मस्ते वेलकम बैक ओन माई चानल जीम सार आर्पियस अपन पढ़ रहे थे क्लास 10 के लिए बहुपद इसमें 3.1 प्रश्णावली के पहले स्वाल को अपन कंप्लेटली पहले पढ़ चुके हैं उस वीडियो की लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में नीचे दे रखी है आज अपन 10.1 की प्रश्णावली के दूसरे स्वाल की बात करेंगे क्या है स्वाल एक दिवगवात बहुपद ग्याद कीजिए जिसके सुन्यकों का योग तथा गुननफल करमसर निम्न है अपन को एक दिवगवात बहुपद ग्याद करना है जिसके सुन्यकों का योग औ और सुन्यकों का गुणनफल है 2 अब बात करते हैं जब अपनको दियुगात बवपद ग्याद करना हो और उसके सुन्यकों का योग और गुणनफल अपनको पता है तो कैसे ग्याद करेंगे तो यहाँ एक फर्मूला लेख रखा है देखो जब दियुगात बवपद के सुन्यकों का योग एक्स पलस सुन्यकों का गुणनफल इस फर्मूला की सायता से अपन अपना बवपद ग्याद करेंगे जो मान अपन को दे रखा है वो अपन इसमें रख देंगे तो शुरू करते हैं तो बवपद देखो एफ एक्स अपन सीदा वहाँ से मान उठाते है तो सबसे पहले आता है के तो यह रख के उसके बाद बड़ा कोश्टक तो बड़ा कोश्टक उसके बाद है एक्स स्क्वेर तो रख देंगी एक्स स्क्वेर माइनस का माइनस उसके बाद है सोटा कोश्टक सुन्यकों का योग देखो सुन्यकों का योग यहां कितना है माइनस 3 तो सुन्यकों का योग हो गया माइनस 3 कोश्टक बन उसके बाद है X तो यहां आजएगा X फिर साइन है पलस का तो यहां आज़ेगा साइन पलस का उसके बाद सुन्यकों का गुणन फल अपने पास सुन्यकों का गुणन फल है दो तो यहां आज़ेगा सुन्यकों का गुणन फल दो कोस्टक बंद आगे करते हैं तो K का वापस K बड़ा Cos्टक का बड़ा Cos्टक X2 का X2 और स्टुयर का माइनस और माइनस गुणा होकर हो जाएगा पलस थीन और इस X का इस X3 के साथ गुणा हो जाएगा तो हो जाएगा 3 X पलस दो अब के अपन को पता है क्या है वास्त्विक संख्या है तो इसका कोई मतलब नहीं है तो अपना बवपद हो जाएगा कोश्टर के अंदर वानी चीज x square पलस 3x पलस 2 यही आपका हो गया बवपद के हट जाएगा क्योंकि के एक अचरपद होता है या फिर वास्त्विक संख्या होती है इस पलका क्लाश 10th की मैथ की वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ क्यूसर नंबर 1 देखने के लिए वीडियो के निचे कैसा साइन आ रहा है उसके उपर किलिक करोगे तो उस वीडियो की लिंक भी आपको मिल जाएगी धन्यवाद